हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल अवद्गलो में थम्नेल और टाटल देखकर समझेगे होंगे कि हम लोग आज किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं फिर भी आपको हम बताना चाहेंगे कि आज हम टैली प्राइम के अंदर बाउचर की इंट्र करेंगे तो अगर आपको विडियो फंदा रहा हो तो आप लोग इसे शेर करना न भूले खास कर आप इस वीडियो को अपने उन फ्रेंड्स साथ में शेर करें जो टैली प्रायंग कि सीख रहे हों यह वो चीखना चाहते हों अगर आपको वीडियो में जड़ा सावी इंट को फिस्ट करेंगे कि अगली बार जब वीडियो बनाया जाए तो उसमें उस टॉपिक को क्लियर जरूर किया जाए चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर और आगे बढ़ते हैं सबसे पहले हम लोग जानने वाले हैं कि बाउचर होता क्या है तो टैली प्राइम के अंदर अगर हमें किसी भी लेन देन के इंट्री करनी है तो उसके लिए अलग-अलग बाउचर बनाए गया है और उस बाउचर को ओपन करने के लिए अलग-अलग शॉटकट बनाए गया है तो समझते हैं हम लोग कुछ बाउचर के बारे में और फिर उनका आगी चलके यूज करते हैं सबसे पहले हम देखते हैं परचेज परचेज जो होता है इसको ओपन करने का शॉटकट एफ-9 हो तो यह होता है दूसरा मार आता हैं सेल्स सेल्स को ओपन करने का शॉटकट जो होता है वह होता है तो यह लग-लग जाते हैं उनकी अलग-अलग शॉटकट है तो हम जानते हैं किस voucher का use किस कारी के लिए किया आता है सबसे पहले आते हैं purchase voucher में इसका shortcut जो होता है वो F9 होता है इसका use क्या है वो समझते है तो बताया गया है कि इस voucher का प्रियोग cash और credit पर item को purchase करने के लिए कियाता है जैसे अगर हम कोई item purchase कर रहे हैं चाहे वो नगद हो या उधार हो तो इसके लिए हम लोग F9 voucher यानि की purchase voucher का प्रियोग करेंगे तो purchase voucher का प्रियोग जो है वो है किसी भी item को नगद अथवा उधार प्रचेज करने के लिए इसके बाद आता है sales voucher sales voucher का shortcut जो होता है वो F8 होता है और इस voucher का प्रियोग है वो है cash या credit पर item को sale करने के लिए यानि की अगर हमें item sale करना है तो हम लोग sales voucher का प्रियोग करेंगे और इसका shortcut होता है F8 इसके बाद नेक्स आता है receipt voucher receipt voucher का shortcut जो होता है वो होता है F6 और इस voucher का प्रियोग है वो है cash आर या bank के द्वारा पैसा रिसीप करने के लिए यानि कि अगर हमें पैसा प्राप्त हो रहा है किसी भी customer से यह हमें पैसा प्राप्त हो रहा है तो इसके लिए हम लोग प्रियोग करते हैं और इसको open करने का shortcut जो है वो F6 है इसके बाद नेक्स आता है हमारा payment voucher पैमेंट बाउचर को open करने का shortcut F5 है और इस बाउचर का जो प्रियोग है वो है cash या bank के द्वारा पैसा देने के लिए पैसा पैमेंट करने के लिए यह हमें supplier को या किसी भी जगहां पैसा पैमेंट करना है पैसा हमें देना है तो उसके लिए हम लोग payment बाउचर का प्रियो है वह है cash bank या bank से bank के बीच entry करना इसका मतलब है यह हम bank में पैसा जमा कर रहे हो या हम bank से पैसा निकाल रहे हो तो इसके लिए हम लोग contract का प्रियोग करेंगी या एक bank खाते से दूसरे bank खाते में पैसा transfer कि जा रहा है इसी company के एक खाते से उसी company के दूसरे खाते में अगर पैसा transfer हो रहा है तो भी हम लोग contract का प्रियोग करते हैं इसके बाद आता है जर्नल बाउजर इसको open करने का shortcut जो है वह F7 होता है इस बाउचर का प्रियोग होता है वह किसी भी प्रकार की entry करने के लिए करते हैं जैसे अधि हम कोई voucher entry कर रहे हैं और वह purchase नहीं है वह sale नही receipt नहीं है Contra नहीं है तो इसका प्रियोग जर्नल में किया जाएगा यहां अगर कोई voucher है कोई voucher है जो को समझ में नहीं आ रहा है कि इसके entry कहां करनी है तो इसे हम लोग journal voucher में करते हैं ठीक है तो आपको समझ में आ गया होगा कि यहां पे जो बाउचर है परचेज, sell, receipt, payment Contra और जंदल किसका क्या प्रियोग है तो अब हम चलते हैं अपने टैली प्राइम पर चलते हैं और वहां पर हम लोग सीखते हैं कि टैली प्राइम के अंदर हम लोग entry कैसे करते हैं तो यह आपका टैली प्राइम और यहां पर बाउचर की entry को करने के लिए यहां आपको दि तो हमारा voucher open हो जाएगा. जीकिए, voucher open होने के बाद नहींची हमें अगर हमें अगर हमें sale खोलना है तो उसके लिए हम लोग F8 रब्र ATP करेंगे अगर हमें payment खोलना है तो उसके लिए F5 रब्र iOS करेंगे अगर हमें receive to use करना तो उसके लिए अगर हमें जर्नल उपन करना है तो उसके लिए एक सेवन करेंगे अगर हमें कांट्रा करना है तो उसके लिए एक फोर करेंगे तो यहां पर शॉर्टकट के दुवारा हम बाउचर को ओपन करते हैं अदर्वाइज या तो आप बगल में देख रहे होंगे इस तरफ यहां पर लिखा हुआ पेमेंट हम माउस से क्लिक करेंगे तो पेमेंट खुल जाएगा रिसिप्ट खुल जाएगा आप देख पा रहे होंगे यहां प्रकार के पहले उसका सच्पाड कर देख लिखा हुआ है तो अलग-अलग प्रकार कि एंट्री को करने के यह कि आता है तो सबसे पहले हम लोग सिखते है परिष्ज बॉचर मेंं एंट्री करना तो हमने purchase पर क्लिक कर दिया है और purchase voucher open हो गया है purchase voucher open होने पर सबसे पहले आपके सामने यहां पर आ रहा होगा supplier invoice number supplier invoice number वो number होता है कि जब हम माल को purchase करते हैं किसी supplier से तो जो वो bill बना के हमें देता है तो उसकी जो numbering होती है bill की numbering होती है उस number को यहां पर लिखाता है और वो bill जिस date है बनाया गया है उस date को यहां लिखते है जो date यहां पर सो हो रहा होता है यह आपका वो date होता है जिस दिन आप entry कर रहे हैं और यहां पर हम वो date लिखते हैं जिस date में supplier ने bill बना के दिया है तो supplier का जो bill number है वो यहां लिखा जाएगा और उसका date यहां लिखा जाएगा तो हमारे पास ऐसा कोई voucher नहीं है तो इसको हम लोग छोड़ते हुए आगे बढ़ते हैं और सीधे आते हैं party account name तो party account name में क्या करते हैं हम लोग उस supplier को select करते हैं जिससे हम लोग purchase कर रहे हैं तो देखें यहां पर हम इस supplier हमारा laser बना हुआ है हम इसको select करके यहां पर और enter करेंगे तो आपके सामने हिस्ट डीटेल की कुछ option आएंगे इसके बारे में हम लोग आगे बिस्तार फिस अचा करेंगे इसको अपने डीटेल करते हुए आगे भाएंगे पार नेल कंपसुन आएंगे वह उस्को आपके सामने यहां पर से करते हुए पर्ञेज लिखिये आएंगा जोगी purchase को ही हमना हम प्रचर्चेज के आगे हमें सेलेक करना होता है तो परेश को कूस आइटम पर्चे रहे हैं तो जो आप आइटम को परचेश करते हैं तो नीश्ज पेबझा ने साउने के बार आपने कीबॉर्ड से स्कूल की प्रेस करेंगे खरेंगे तो आपके राइट साइड में यहां पर कुछ List लिस्ट में नाम सो होगा, यह वो नाम है, जो Company में पहले से आईटम बनाया गया है, यदि हम किसी नए आईटम को purchase कर रहे हैं, तो सबसे पहले हम उस आईटम को बना लेंगे, उसके बाद आके करेंगे और हमारा आइटम बना हुआ है फिर हम एरो की से यहां से सलेक्ट करेंगे जैसे हमारा पहला आइटम है सेलो वाइट बोर्ड मार्कर इंक 15 ml ब्लैक तो इसको सलेक्ट किया मैंने फिर यहां पर आपका रहा कॉंटिटी मतलब उस आइटम को आप कितनी मात्रा में तो 200 लिख करके आप एंटर बारेंगे तो अपने आप यहां पर 200 लिख के आ जाएगा 200 पीस अपने आप इसलिए आ गया कि जब हम आइटम बना रहे थे तो हम वहां पर यूनिट को पीस सलेक्ट किया था अब एक पीस का जो रेट है वह 35 रूपीस है तो इस हिसाब से 200 पी एंटर करेंगे उसकी मात्रा को देंगे पिर एंटर करेंगे तो यहां पे हमैं इसको 100 ब्वक्स से बना हुआ है यहां पे 100 box हम इसको purchase कर रहे हैं तो यहां पर 100 लिख के enter करेंगे box लिख के आजाएगा enter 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 अगर आपने space कर दिया और आपको कोई item purchase नहीं करना है तो यहां से सबसे ऊपर आप इंडाप लिस्ट आके enter करेंगे आपका item का list समाप्त हो गया है एंटर करेंगे एंटर करने के बाद नीचे आपका option होगा कि आप 161,000 उपर का परचेश कर रहे हैं फिर एक बार इंटर प्रेस करेंगे यहां पर narration लिखने की आएगा अगर आप चाहें तो इस परचेश के बारे में कोई भी टिपड़ी यहां पर comment डिसेम लोग बोलते हैं यहां पर लिख सकते हैं उसके बाद फिर एंटर प्रेस करेंगे यहां पर एक्सेप्ट का option आएगा फिर से पुना एक बार एंटर करने पर हमारा बाउचर जो है वह एक्सेप्ट हो जाएगा और जैसे एक्सेप्ट होगा तो यहां पर दिखिए नंबर टू आ गया क्योंक इसके बाद एक तरीका यही होता है कि हम लोग स्टॉक सम्री में आते हैं यहां पर एंटर करते हैं और देखा रहा है है रागेस सेठीक है हो गया है इसके हम से खीस हो गया है इसको देखने के लिए या हम लोगद चेक सकते हैं कि अगर हमारा आयटम फड़ी होगया है तो इस ट्वाइठम है वह बढ़ जाएगा थिके तो आपको पर्चेश सway डूबरा समुद्रा है आते हैं हम यहाँ हमारा voucher से इसमें आएंगे और F9 करेंगे पर्चेस खुल जाएगा उसके बाद voucher के इंट्री कर देंगे चली अब सेल करते हैं up-araric ऐसे हम किस भूषस अलब सेंगे पर आगे इसके बारे सोने अब ही इसको एंट्र करते हुए आगे बढ़ते हैं फिर इसके बाद पार्टी डीटेल आएगा इसको भी एंटर करते हुए आगे बढ़ेंगी सेल लेजर में सेल करना होगा तो आपके आइटम का लिस्ट हो जाएगा दिखें सेलो वाइट बोर्ड मार्कर इंक 15 नेवल यहां पर 200 पीस दिखा रहा मतलब यह हमारा जो आइटम ह नहीं हो रहा है हमारे पास 100 बॉक्स है तो इस तरह से यहां पर हमें वह आइटम दिखाई दे रहा है जो हमने परचेज किया हुआ है कि हमारे कंपनी में बना हुआ है जो बना हुआ है वह भी आएगा और जो परचेज हुआ है वह भी यहां पर दिखाई देगा जो परचे 40- Asians करना है तो शो कैरेंगे और गौट करनेंगे कि हमारे पास 200 के कंव üzerिसमे से हम 200 या 200 या 200 से कम को ख सकते हैं तो माल लीजे опять 50 पीस और नहीं है पर अधने करेंगे फिर से एंटर इंटर- 채 Espace उसके बाद हम इसलेक्रें यहां पर यहां पर हम लोग देख पा रहे हैं 200 पीश है तो इसमें से भी हमने 50 पीश कर दिया फिर आते हैं इस पेस करते हैं अगला ऐकम हमारा अलकाउस बेटर बाल पेन है यह हमारा सो बॉक्स है इसमें से हम 10 बॉक्स सेल कर रहे हैं इसका डीटेल यहां पर आ गया 10 blocks इसका जो चल्रेट है वह है 1750 रुपए इस आज़े 17500 रुपए हो गए फिर हम एंटर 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 करते हुए बाउचर को नमडर 2 लिख के आ रहा है जिसका मतलब है कि हमारा सेल पहला वाला पौचर हो गया है जब सेल आता है इसके बाद हम अगर देखना होगा किस सेल जो हुआ है वह होगया है या नहीं हुआ है तो उसके लिए फिर से हम लोग डेवुक में आएंगे एंटर करेंगे तो देखे य हnyt ये हमारी नैंने वुक्त हमें तक होई और हम तो सब्सक्राइब की यहां पर करें यहां पर को क्या इंटना हुआ है यहां पे हमें इस युदद्री रहे हैं यहां है 90 box है तो cello में कौन-कौन से आइटम है इसको जानने के लिए cello के उपर एक बार और एंटर प्रेस करते हैं तो आपको दिखाए देगा cello whiteboard marker ring 15 level जो black है यह हमारे पास 150 पीस है cello whiteboard marker pen जो black है यह हमारे पास 150 पीस है फिसे back आने के लिए हम लोग keyboard से ESC के लिए प्रेस करेंगे बाय का जाएंगे L cost पर आकर एंटर करेंगे तो L cost का क्या है L cost better ball पर हमारा red हमारे पास है 90 box में चाहुआ है तो जो हमारा stock summary होता है इसका प्रेयोग केवल और केवल बचे हुए stock को देखने के लिए कियाता है अगर हमने दस परचेज किया है और हमने दो शैल कर दिया है तो कितना बचा हुआ है यह देखने के लिए stock summary का प्रेयोग करते हैं हमें voucher entry करना होता है तो उसके लिए हम लोग vouchers का प्रियोग करते हैं यहां पे आपको vouchers हो रहा है और अगर हमें देखना है कि हमने कौन-कौन सा बाउचर एंटर किया हुआ है तो उसके लिए हम लोग daybook का प्रियोग करेंगे तो I hope आपको purchase करना और sale करना समझ में आ गया हो अगर आपको कहीं भी कोई भी दिक्कत होती है तो आप comment के द्वारा बता सकते हैं इससे अगले वीडियो में उसे पूईत्रा से अस्पष्ट किया जाएगा वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में जैए जैए